केरला की एक औरत के साथ online trading scam छह लाख रुपए का और Infosys सत्तर घंटे काम करने के बावजूद डेढ़ बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट रुका। इतना कुछ हुआ इस बार के Stock Market Ka Tamasha में। आप खुद ही देख लो। brightcom group, इस कंपनी के नाम में बहुत सारी ब्राइटनेस है, लेकिन इसके पास में बहुत सी डार्कनेस। अब मुझे इतना ड्रामा करने की जरूरत है नहीं, लेकिन इस कंपनी के एमडी और सीएफओ आजकल बहुत ड्रामा कर रहे हैं। अब इस स्कैम के बारे में अच्छे से जानना है तो अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि इस वीडियो में अच्छे से बता रखा है, इसको देख लेना। लेकिन SEBI ने उस समय इनको कहा था कि एमडी साहब, सीएफओ साहब, आप इस कंपनी को चलाने के लायक नहीं हो, प्लीज इस साइड में बैठिए।
गजब बेइज्जती है।
लेकिन अब ये लोग छटपटा रहे हैं कि वापस मुझे कंपनी में लेके आओ क्योंकि मेरी कंपनी का शेयर प्राइस गिर रहा है। कभी इक्कीस रुपए हुआ करता था, तेरह रुपए पे आया, अभी आजकल उन्नीस का है। वैसे अलग बात यह भी है कि दो हज़ार इक्कीस में इसी कंपनी का शेयर प्राइस एक सौ सत्रह रुपए भी था। इसी सब चक्कर में ये एमडी साहब पहुंच गए सैट के पास और कहा कि देखिए ये SEBI ने हमारे साथ गलत कर रखा है, हमें वापस आने दीजिए। सैट ने इस बात को बहुत गंभीरता से सुना, सोचा, समझा और फिर कहा, हटे। अब सैट की इस हटे सुनने के बाद ये दोबारा पहुंचे सैट के पास, कहा कि हमारी बात सुन लो क्योंकि SEBI के सारे आर्ग्यूमेंट्स अब बेसलेस है। ऊपर से सर हमारी कंपनी डूबने वाली है, पैसा कम कमा रही है, प्रॉफिट है नहीं और इन्वेस्टर्स का नुकसान हो रहा है क्योंकि शेयर प्राइस गिर रहा है। सैट ने इस बात को फिर से गंभीरता से सुना, सोचा, समझा और कहा, अबे आज ही यार तू दोस्त है अपना, और दो तारीख को क्या कर रहा है?
आए।
अब सोचने वाली बात यह है कि वही सैट एक बार कहती है कि नहीं हम नहीं सुनने वाले और दूसरी बार कहती है अच्छा चलो आज डेट ले लो। इन दोनों के बीच ऐसा क्या हो गया?
क्या बताऊंगा।
आपको किसी इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से फोन आया है जिसने आपको कहा हो कि मैं एनआईएसएम रजिस्टर्ड हूं, आप डीमैट अकाउंट में पैसा डालिए, मैं आपको प्रॉफिट दूंगा। ये कहना था एक NISM certified non SEBI registered advisor का, जो लोगों को फोन करके यही कहता था। यूट्यूब पे आने की शायद उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी, you know why. ये जनाब का नाम था आशीष दुबे, जिन्होंने फोन करके जयपुर के एक राशन की दुकान चलाने वाले मिस्टर नंदलाल सैनी के साथ 1.07 करोड़ का स्कैम कर दिया। अब ज्यादातर लोग तो सीधे साधे होते हैं और इसी सादगी का फायदा उठाते हैं ऐसे ही कल्प्रिट लोग जैसे आशीष दुबे। फोन करके कहते हैं ये, अरे सर क्या बात कर दी, Stock market को हम लोग चलाते हैं, आप बीस लाख रुपए डाल के देखिए और रातों रात डबल ना कर दिया तो मेरा नाम आप बदल दीजिएगा।
अच्छा अच्छा अच्छा, मैं करता हूँ करता हूँ।
अरे सर मार्केट है, लॉस होता रहता है, कोई चक्कर नहीं है, आप और पैसा डालिए और रिकवर करवाऊंगा और साथ में नया प्रॉफिट भी दिखाऊंगा।
यार मेरा तो सारा का सारा लॉस हो गया है, मैं क्या करूँ अब?
अरे सर आप किन लोगों के चक्कर में पड़ गए, प्रॉफिट सर मैं करवा के देता हूँ। These people are complete scammers, you know.
अच्छा ठीक है, भेजता हूँ मैं भेजता हूँ।
अरे सर वो तो पागल है, अब मैं कराऊंगा ना प्रॉफिट आपका, आप पैसा डालिए फिर देखिए।
हाँ? हाँ?
मोस्ट लाइकली ये किसी ब्रोकर के आर एम रिलेशनशिप मैनेजर होंगे जो कि अपनी ब्रोकरेज के टारगेट पूरे करने के चक्कर में किसी सीधे साधे इंसान का नुकसान करवा रहे हैं। उनको सिर्फ ट्रेड कराने से मतलब होता है, क्लाइंट के प्रॉफिट से बिल्कुल नहीं। इसलिए बच के रहिए और इसके ऊपर डिटेल केस स्टडी की है, खुद से चेक कर सकते हो। अगली खबर में हर हफ्ते के 70 घंटे काम करने की आपको जरूरत नहीं है। कुछ दिन पहले Infosys के फाउंडर नारायण मूर्ति जी ने कहा था कि आज के यूथ को कम से कम हफ्ते में 70 घंटे काम करना चाहिए। ये बात हो रहा है कि उनको खुद 100 मिलियन डॉलर्स की एक डील मिली थी, लेकिन अब पता लगा है कि वो डील हाथ से निकल गई है। Infosys के इतिहास में सबसे बड़ी डील हो सकती थी। हर साल अगले 15 साल के लिए 100 मिलियन डॉलर्स मिलने थे, लेकिन ये हो नहीं पाई। ये खबर सुन के Infosys का शेयर प्राइस थोड़ी देर के लिए तो नीचे गिर गया था, लेकिन वापस वहीं पे आ गया जो कि पिछले एक साल से है। मतलब ज्यादा मूवमेंट है ही नहीं। हेलो एवरीवन, अब मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जो हमारा 1.5 बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट आने वाला था अब नहीं आएगा। अब आपको यहाँ पे 70 घंटे काम करने का सुनहरा अवसर यहाँ नहीं मिल पाएगा। <laughs> बहुत सारा पैसा कमाना है तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, आपको मैं लखपति बना दूंगा। ये बात बोली एक स्कैमर ने केरला की एक महिला को। एक दिन इनको फोन आता है, कहा जाता है कि आपको गूगल मैप को रेट करना है, आपको इसके लिए पैसा मिलेगा। और हाँ, पैसा मिला भी, और इस पैसे के एवज में इन्होंने अपना विश्वास भी बेच दिया। टेलीग्राम चैनल वाले ने फिर से फोन किया, कहा कि हमारा बिल्कुल व्हाइट काम है, आपको ज्यादा पैसा कमाने हैं, ट्रेडिंग कीजिए, ये लीजिए ट्रेडिंग ऐप, इसमें पैसे डालिए और आपका प्रॉफिट रोज बढ़ता जाएगा। कुछ हजार रुपए कमाने के बाद मैडम ने इतना विश्वास कर लिया कि उस ट्रेडिंग ऐप में करीब छह लाख इकसठ हजार रुपए डाल दिए। वो आपको रोज खोलती, थोड़ा बहुत शेयर बाय करती और देखती कि मेरा पैसा बढ़ता जा रहा है और साथ में इनका लालच भी। फिर इनको लगा कि बहुत पैसा कमा लिया, अब मैं पैसा निकाल लेती हूँ। पैसा निकालने की कोशिश की, नहीं निकाल पाए। उस टेलीग्राम वाले को फोन किया, कहा कि हमको पैसा चाहिए। उसने कहा कि एक काम करो, 4 लाख रुपए और डालो, सारा का सारा पैसा इकट्ठे निकाल लेना।
एक और काम? ये तो मैं हरगिज नहीं करूंगा।
तब मैडम को लगा
गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है।
सीधा पहुंची पुलिस स्टेशन, एफआईआर करवा दी है, लेकिन पैसा अभी तक नहीं आया। अगली बार आपको कोई टेलीग्राम वाले का फोन आता है, ट्रेडिंग करवाता है, फोन ब्लॉक कर देना, अब मतलब नंबर। हेलो मैम, ये छोटा छोटा प्रॉफिट कब तक कमाएंगी? आप बड़ा पैसा कमाना है तो बताइए।
हाँ अच्छा, कैसे?
आपको मैं एक ट्रेडिंग ऐप देता हूँ, उसमें पैसा डालिए और रोज प्रॉफिट कमाइए।
अच्छा, आप तो बड़े अच्छे इंसान हैं, अभी पैसे ट्रांसफर कर देती हूँ।
छोटा पैसा है मैम, एक काम करो, 4 लाख और डाल दो, इकट्ठा निकाल लेना।
Three days later.
हाँ सर, आए छोटा मोटा प्रॉफिट कब तक कमाएंगे? आ, बड़ा प्रॉफिट कमाना है तो बड़ा गेम खेलते हैं। हमारे सूत्रों से पता लगा है कि HDFC, Axis, RBI जैसे 11 बैंकों की पुलिस एक हैकर के पीछे पड़ी है। 25 दिसंबर को इन सबको एक ईमेल आता है जिसमें कहा जाता है कि एफएम निर्मला सीतारमन और RBI के गवर्नर स्कैम्स कर रहे हैं और इनको 26 दिसंबर 1:30 बजे का टाइम दिया जाता है अपनी पोस्ट से रिजाइन करने के लिए। अगर नहीं करते तो इन सब बैंकों में मैं बॉम्ब उड़ा दूंगा। <laughs> ये वो कह रहा था। ये ईमेल पढ़ते ही बैंकों ने पुलिस बुलाई, पुलिस के साथ बॉम्ब स्क्वाड भी आई, बॉम्ब ढूंढने की कोशिश की लेकिन कुछ नहीं मिला। मतलब रिजाइन किसी ने किया नहीं, बॉम्ब किसी ने मिला नहीं, तो ये खबर किस बात के लिए थी?
अच्छा। अरे यार, मैंने सोचा था कि मेरी इस ईमेल से मार्केट बैठ जाएगी और मेरी शॉर्ट पोजीशन से मुझे प्रॉफिट हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ। शे। संजीव सन्याल जी के बारे में जानते हैं? बताता हूँ। जिस तरह से आजकल डीप फेक या AI के स्कैम चल रहे हैं, जिसमें कोई भी चेहरा बदल के, कोई भी आवाज बदल के कुछ भी बोल देता है, वो दिन दूर नहीं जब कोई हैकर डीप फेक का इस्तेमाल करके किसी कंपनी का सीईओ बन के कहे कि हमारी कंपनी के प्रोडक्ट्स बिल्कुल गलत है, बिल्कुल खराब है, इनका इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए। अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो उस कंपनी के शेयर तो बैठेंगे ही, इन्वेस्टर का पैसा भी। एनीवे, संजीव सन्याल जी जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के इकोनॉमिक एडवाइजर हैं, उनका कहना है कि इन तरह के स्कैम्स को रोकने के लिए SEBI जैसा regulator होना चाहिए जो इन सबको बामुशक्कत सजा सुनाए। अब अंदर की बात तो यह है कि SEBI खुद ही सेटलमेंट या रिफंड करके लोगों को कहता है कि पैसा दे दो, लेकिन आगे से ये गलती नहीं होनी चाहिए। हाँ, किसी और नाम से सेम गलती कर सकते हो, तब भी हम यही करेंगे। अगर AI में SEBI जैसा regulator आ गया तो मैं घर बार बेच के AI के शेयर खरीद लूंगा। अब बिट्टू कहता है कि स्टॉक मार्केट का असली सच तो अब इसी चैनल पे होता है। अब मैंने भी देख लिया, आप भी देखते रहिएगा और Digital Blogger पे, और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, मुझसे भी करवाया है।